Temporal का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Temporal का इस्तेमाल adjective के रूप में किया जाता है और इसका अर्थ होता है लौकिक, स्थायी, सामयिक, थोड़े समय का, कुछ वक्त का, पार्थिव, सांसारिक, दुनियावी, कालिक, कनपटी का या कनपटी संबंधी। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि चीज़ें लौकिक हैं या चीज़ें सांसारिक हैं तो आप कहेंगे things are temporal, things are temporal. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसे अस्थायी मामलों को सरकार पर छोड़ देना चाहिए तो आप कहेंगे he should leave temporal matters to the government, he should leave temporal matters to the government. या अगर आप ये कहना चाहें कि सनातन सत्ता इसी तरह अपना लौकिक प्रकटन करती है तो आप कहेंगे eternal being makes its temporal appearance in this way, eternal being makes its temporal appearance in this way.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।